वहीं पश्चिमी Rajasthan में टिड्डी दल के प्रकोप से पीड़ित किसानों को जल्द मुआवजा देने के मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद अब राजस्व मंत्री Harish Chaudhary ने अधिकारियों को अगले 2 दिन में गिरदावरी रिपोर्ट अपलोड करने के निर्देश दिए हैं। चौधरी ने सचिवालय में VC लेकर ये निर्देश दिए। वहीं मुआवजे के लिए फाइल राज्य निर्वाचन आयोग को भिजवा दी गई है। ये रिपोर्ट देखिए।
राजस्व मंत्री Harish Chaudhary ने सचिवालय में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 6 जिलों के कलेक्टर के साथ टिड्डी प्रभावित क्षेत्र के किसानों को मुआवजा देने को लेकर चर्चा की। इस दौरान Harish Chaudhary ने सभी जिला कलेक्टर को कहा कि प्रदेश की गहलोत सरकार किसानों को लेकर गंभीर है। जिस तरीके से पिछले दिनों पश्चिमी Rajasthan में टिड्डी दल के प्रकोप से किसानों की फसल नष्ट हुई है, उससे किसानों को राहत देने के लिए सरकार उन्हें जल्द मुआवजा देगी। ऐसे में सभी जिला कलेक्टर अपने अपने क्षेत्र के तहसीलदार और पटवारी को अगले 2 दिन में गिरदावरी रिपोर्ट का कार्य पूर्ण करके रिपोर्ट भिजवाने के लिए निर्देशित करें।
टिड्डी प्रभावित तमाम जिलों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो गिरदावरी के संदर्भ में जो आज तक की स्थिति है उस संदर्भ में आज बैठक ली गई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा। और भविष्य के अंदर हम लोग इस टिड्डी के संदर्भ में क्या जो अब तक का अनुभव था उस हिसाब से क्या रणनीति रखें।
इसके साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार की तरफ से मुआवजे के लिए फाइल राज्य निर्वाचन आयोग के पास अनुमति के लिए भेजी गई है, जहां से अनुमति मिलने के साथ ही सभी किसानों को मुआवजा दिया जाएगा।
गिरदावरी काफ़ी हो चुकी है। गिरदावरी के समानांतर जो SDRF से पैसा करने जैसे ही चुनाव आयोग के तरफ से हमको परमिशन मिलेगी, हाथों हाथ उस पर ट्रांसफर करवा देंगे।
गौरतलब है कि पश्चिमी Rajasthan के करीब 11 जिले प्रभावित हैं। 1000 गांवों के 1 लाख किसानों की 7 लाख हेक्टेयर फसल बर्बाद हुई है। जाहिर है कि ये परेशानी बड़ी है, किसानों के सामने समस्या विकट है। ऐसे में उन्हें सरकारी मदद का इंतजार है। First India News के लिए जयपुर से ऋतुराज शर्मा की रिपोर्ट।
बुलेटिन में यहां रुक रहे एक और छोटे से।